प्रवीजिया को बिश्टाइब दिन दो इसे बाएंट स्वर्डाइब दो प्रवाइब प्रवेश्ट प्रवेश्ट को इसाधिश ने अंज दो आफिशन के उपर पेनिस पर मेल सेक्श्छल ओर्गन्स के उपर जो सवाल है बहुत सारे लोगों का सवाल आ जाता है कि पीनस जो श्रिंक हो रहा है छोटा हो रहा है तेड़ा हो रहा है उसका क्या मेन कारण क्या सिर्फ एजिंग है सिर्फ उमर के साथ तो होता यह देखिए उमर के साथ सब कुछ छोटा होता है सब कुछ श्रिंक होता है सब कुछ हुपि हडडी भी खराब होती है तो पीनिस भी ठोड़ा एक मसल होता है पीनिस इस स्पॉण्जी मसल मसल के उपर प्रॉबलम सेके उमर के साथ Blood सठीड कम होना heatherosclerosis होना उसकी मसल वीग मसलहस होना यह सब से testosterone कम होना यह सब के वज़े से यह होता है and it happens such a natural process so क्या penis टेड़ा होने का कर्म होने का या स्वरी अपना श्रिंक होने का और भी कोई कारण है जिया कारण है आप मानें नहीं penis जो है एक इंच तक आधे से एक इंच तक छोटा हो सकता उमर के साथ भी और बाकी कई कारणों सो भी अब क्या कारण number one reason aging number two reason बलके number one reason होना चीए aging नहीं number two reason होना चीए aging number one reason is obesity मोटापा हमने बताया penis की base पे जो skin है skin है उसके नीचे fat आ जाता है और ये एक इंच तक आईसा fat उपर हो जाता है और देखने वाला जो पीनस है वो हो जाता है छोटू तो भाईया आपका छोटू और छोटू हो जाता है because of your becoming more two so छोटू मोटू बिकम्स छोटू छोटू बिकम्स मोटू सब्सक्राइब इसके अलावा अगर आपने कहीं एजिंग के अलावा पेरोणीस डिजी आ गए आपको टेड़ा हो गया है उसके वजह से भी आपका टेड़ा होनी के वजज़े से साइस छोटा हो सकता है तो परेटा पेरोणीस डिजीज जिसको हम बोलते हैं पीनिस जो है वो टेड़ा हो गया है, जब पेनिस टेड़ा हो जाता है, करवेचर हो जाता है, इंटरकोर्स मुश्किल हो जाता है, पेनफुल हो जाता है, प्रॉबलम होने लग जाता है, तो can actually reduce the length and the girth of the penis, वो इसको दबा भी सकता है ऐसी, सोचो, अगर यहां पर पीनिस पीनिस के निचे पीनिल ट्रॉमा, रफ सेक्स, रफ handling of the penis, उल्टा लेट के बेड़ पर रगड़ी रगड़ी खेलना, उल्टा लेट के बेड़ पर रगड़ी परता है, कौन सिखाता लोगों को, बच्चों को बिगाड रहे हो तुम, भाईया, सुन लो, तुम, जो सिखाते हो, कोई भी, ब बिगाड के रहे हो, गल्ट सिखा रहे हो, ऐसा ना करते, सिखाना सही सिखाओ भाईया, पेरोनीज डिजीज, ठीक है, और मुटा पा, मुटा रहो तो भाई, वो पैड और फैड बढ़ जाएगा, जैमा काल, कुछ ना दिखना, मोटे-मोटे लोगों में इतना उसा दिखत की होती है, पीछे प्रोष्टरेट में 70% लोगों को आज ने तो कल, कल ने तो परसो, प्रोष्टरेट के वज़य से अगर प्रोष्टरेट का बी पी एच है, कैंसर है, और वो उसकी सर्जरी करिए, जिसका नाम है रैडिटिकल प्रोष्टेटक टॉमी, तो उसके बाद, 70% के से में चांस है कि आपकी mild to moderate shortening हो जाएगी पीनस की ठीक है है हो जाती है तो पीनस प्रोस्टेट सर्जरी और पेनस शोटनिग यह तीसरा कारन है रेर कारन है सबको नहीं होता है तो छोटे बाई को छोटा होने से बचाइए exercise करिए मोटे मत होई यहीं चीज कंट्रोल कर सकते हो प्रोस्टेट सर्जरी का टाइम आएगा तो आएगा भी उसका कुछ नहीं कर सकते है ट्रीट्मेंट भी फिजिकल एक्टिव न्यूट्रिशिस डाइट समोकिंग नहीं करनी है समोकिंग से अथ्रोस्क्लोरोसिस होगा वहाँ पर खून का सप्लाइए कम होगा जो भाईया दस साल में पांच साल में गड़ बड़ हो जानी है है कि अलकोहल ज्यादा नहीं लीजिए इनक्टिव नहीं बैठे रही है एक्स पॉइंट का में होर्मोन का में काम है आपका मर्दाना होर्मोन मर्दाना चीजे करो मर्द क्या करते हैं मर्द का करते हैं आप बने हो भगवान ने बनाया था आपको ताकत दी थी लड़ने के लिए ताकत दी थी ताकत दिखाने के लिए कहीं चड़ने के लिए कई कूदने निकले कि फाद निकले ड़ना निकले शिकार करने के लिए तो अब वो जमाना तो रहे नहीं किया तो अब भाया एक्सरसाइस करो अब भाया दौड़ अब भाया करो कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी करो तुम्हारे इतनी मसल दी है बैठके पेपर खोलने में लैप्टाप तोड़ने ना दी है ठीक है फिजिकल एक्टिविटी करो थोड़ी बहुत फिजिकल एक्टिविटी इस प्रिजिकल एक्टिविटी नाम की चीज ना होती जी इंडिया में तो ना है वाकी urologist के पास जाएए अगर penis size में problem है the only person who can help you who can increase a penis size who can do surgeries on your penis is a urologist in India don't go for the word sexologist go for the word urologist ठीक है the person should have a degree of MCH urology MCH MS surgery के बाद MCH urology करके जो बन्दा है वो penis पे surgery कर सकते है those are the real sexologist of this problem so go to them instead of anybody else if you have a टेड़ा पीनस और छुटा पीनस or if you want to increase the size वाके गोली गाली ना आती गोली नी आती प्लीज गोली गाली सक्षन फक्षन उल्टे सीधे तरीके ना इस्तमाल करके देखियो ठीक है injury करोगे और फिर जाके रोगे यह मिर्थे हो गया बता भी नहीं पाते कई लोग तो बताते भी नहीं पाता नहीं वेने क्या क्या ट्राइक कर रखा है ना करो गया तुम्रा छुटा भाई है okay so please do that thank you so much guys I'm Dr.Paramji you're watching Dr.Education remember the basic importance ठीक है and take care see you next time stay connected stay healthy you